है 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 गाइस वेल्कम बैक टू मैं चानल एगें माइम इस मौमित अस्ता और आप देख रहें टीछ फे बिगनर यूट्यूब चैनल तो गाइस आज किस वीडियो में अपडेट है ओएंजसी की तरफ से जो की बिलकुल डिफरेंट है है eligibility criteria, selection procedure हम इस वीडियो में ब्रीफ में डिसक्स करेंगे और notification को भी ब्रीफ में डिसक्स करेंगे तो गाइस प्लीज वीडियो को एंज जरूर देखना अगर आप eligible है तो तो गाइस आगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पर आया है तो चैनल को सब्स्क्राइब करते जिए और सा बढ़िया नोटिफिकेशन आया है ONGC के तरफ से ONGC का जो नोटिफिकेशन है उसमें अलग-अलग नोटिफिकेशन वाइज साथ से 8 नोटिफिकेशन आया है टेक पास, 12 पास, ग्रैच्वेट, फ्रेशर सब के लिए यहां पर वैकंसी है तो हम स्टेप पास सारी चीज़े डिसकस का रहेंगे तो वीडियो को एन कच ज़रूर देख नगाई तो सबसे पहले हम बात कर लेटें ONGC के नोटिफिकेशन ज दोनों ही अपलाई कर सकते हैं, अपलाई करना अल्रेडी स्टार्ट हो चुका है तो अगर आप एलिजिबल है तो जल्दी से चाहिए और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप अपलाई कर सकते हैं तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को एक जरुष से करते हैं इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और अच्छा लगता है अप लोगों के लिए निया निया वीडियो बनाना ओके तो इसके लिए आपको कोई भी पे नहीं करना है और यहां पे आपका कोई भी एक्सम नहीं होगा यह डाइडिक्ट रिक्रूट्मेंट है एक अच्छी बात यह है कि इसके लिए फ्रेशर्स कांडिडेट भी अपलाई कर सकते हैं वो लोग भी अलिशिबल है अब देख लेते हैं कौन-कौन से वेकंसे आउट हुई है तो इसमें जो पहली पोस्ट है वह है अकाउंट एक्जिक्यूटिव की नंबर वेकंस के अ तो आप इस पोस्ट के लिए अपलाई कर सकते गाई अप इलिजिबल है इसके बाद सेकेंड पोस्ट जो है वह एससिस्टेंट की इसमें नंबर वेकंसे अगर हम देखे तो 36 है अगर अपने ग्राजुएशन किया है किसे भी ब्रांक से तो आप इस पोस्ट के लिए एलिज की तो एज लिमिट इन्होंने कुछ मेंशन तो नहीं किया है नोटिफिकेशन पे पर मिनिमाम एज लिमिट आपका 18 होना चाहिए ओके अब देख लेते थर्ड पोस्ट क्या है तो आज की जो थर्ड पोस्ट है वो है COPAK के लिए मिन्स कम्प्यूटर ऑपरेटर एंड प्रोग्रामिंग एसिस्टेंट के लिए तो अगर आपने 10 के बाद ITI की हुई है किसे परसेंटेज के साथ तो आप इस पोस्ट के लिए space eligible हैं और आप apply कर सकते हैं नंबर वेकेंचे हैं तो 23 है तो अगर आप eligible % है तो आप apply कर सकते हैं लौर mindful जो पोस्ट है वह ऐ यहाँ पर नंबर वेकांचे मैकिल्स 26 तो अगर आपने ITI ची हुई है मेकानिक में तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं अब देख लेते नमबर फिफ्ट टे कौन सी पोस्ट है नमबर फिफ्थ जो पोस्ट है यहां पर वो है लबरेटरी एसिस्टेंट के लिए यहां पर नमबर ओफ वेकंसिस अगर हम देखे तो 20 आउट हुई है तो अगर आपने बीएस्ट की हुई है वि जब मैट और हिंदी के साथ पाक आउट किया है तो भी आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है और आप अप्लाई कर सकते हैं इसके आपको विक के सिर्फ 5 तेस्ट काम करना है और टू डेज उपका छुटते रहेगा तो आप पिनदफ एक्स कर सकते हैं ओके अब बात करते सिक्स पोस्ट की जो सिक्स पोस्ट है वो है आईटिया रेफ्रिजरेशन और एयर कंडिशिनर के लिए नॉब नमबर वेकंस यहां पर 11 आया है तो अगर आपने आईटिया की हुई है रेलवे डिशिपलें में तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है और आप की है इसके लिए 12 वेकंस आउट हुई है अगर आपने आईटिया मेकानिकल रिजल में की हुई है तो आप जरूर से करती है आप इलिजिबल है उसके बाद लास्ट जो पोस्ट है आज का वो है आईटिया फीटर के लिए तो नमबर वेकंस यहां पर भी 12 है और आईटिया अगर आपने किया है फीटर में तो आप अप्लाइ कर सकते हैं आप एलिजिबल हैं एक इंपॉर्टेंट बात गाइस जो वेकंस हुए इन जिसे की तरफ से आउट की गई है वो नपीएस के अंडर आउट हुई है मिस नाशनल अपरेंटिशिप प्रोमोशन की वान यार के जिसमें आपको 6,000 से 9,000 स्टैपेंट मिलने वाला है तो अगर आप एलिजिबल है तो जल्दी से जल्दी अप्लाइ करतीजिए लिक आपको रिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी तो आट के लिए इतना ही इसे के साथ वीडियो को एंड करते हैं और मिलता है नेक्स वीडियो आप मुशे कॉमें सेक्शन में कॉमेंट कर सकते हैं थैंक्यू गाइज